Sri Lanka के खिलाफ टी ट्वेंटी और वनडे सीरीज जीतने के बाद अब Team India New Zealand के खिलाफ वनडे और टी ट्वेंटी सीरीज खेलेगी। आपको बता दें कि New Zealand की टीम तीन तीन मैचों की वनडे और टी ट्वेंटी सीरीज खेलने के लिए भारत का दौरा करेगी, जहां भारतीय टीम का मनोबल Sri Lanka को शिकस्त देकर सातवें आसमान पर होगा। वहीं विश्व की नंबर एक टीम New Zealand भी हाल ही में पाकिस्तान को उनकी सरजमी पर शिकस्त देकर भारत आ रही है। New Zealand का भारत दौरा 18 जनवरी 2023 से शुरू हो रहा है। अपने भारत दौरे पर New Zealand की टीम पहले तीन मैचों की वनडे सीरीज खेलेगी और फिर तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज खेलेगी। आइए जानते हैं Team India और New Zealand के बीच वनडे और टी ट्वेंटी सीरीज का पूरा शेड्यूल क्या है। दोनों टीमों के बीच खेले जाने वाले वनडे और टी ट्वेंटी सीरीज के मैच कब और कहां खेले जाएंगे। भारत और New Zealand के बीच खेले जाने वाली वनडे सीरीज का शेड्यूल। पहला वनडे मैच 18 जनवरी को हैदराबाद में, दूसरा वनडे मैच 21 जनवरी को रायपुर में और तीसरा वनडे मैच 24 जनवरी को इंदौर में खेला जाएगा। अगर मैच की टाइमिंग की बात करें तो आप सभी वनडे मैच भारतीय समय अनुसार दोपहर डेढ़ बजे से शुरू होंगे। भारत और New Zealand के बीच खेले जाने वाली टी ट्वेंटी सीरीज का शेड्यूल। पहला टी ट्वेंटी मैच तीन जनवरी को रांची में, दूसरा टी ट्वेंटी मैच पाँच जनवरी को लखनऊ में और तीसरा टी ट्वेंटी मैच अहमदाबाद में सात जनवरी को खेला जाएगा। अगर टी ट्वेंटी मैचों की टाइमिंग की बात करें तो सभी मैच शाम साढ़े सात से शुरू होंगे। अगर मैचों के प्रसारण की बात करें तो आप भारत और New Zealand सीरीज के सभी मैचों को स्टार स्पोर्ट्स के विभिन्न चैनल और डीडी स्पोर्ट्स पर भी देख पाएंगे। और अगर आप अपने मोबाइल पर देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर लॉग इन कर सकते हैं। आइए नज़र डालते हैं New Zealand के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए Team India के स्क्वाड पर। रोहित शर्मा कप्तान, शुभमन गिल, ईशान किशन, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, सूर्य कुमार यादव, के एस भरत विकेटकीपर, हार्दिक पांड्या उप कप्तान, वॉशिंगटन सुंदर, शाहबाज अहमद, शार्दुल ठाकुर, युजवेंद्र चहल, कुलदीप यादव, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज और उमरान मलिक। और अब देखते हैं New Zealand के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के लिए Team India का स्क्वाड क्या है। टी ट्वेंटी सीरीज के लिए टीम की कमान हार्दिक पांड्या को सौंपी गई है। हार्दिक पांड्या कप्तान, सूर्य कुमार यादव उप कप्तान, ईशान किशन, ऋतुराज गायकवाड़, शुभमन गिल, दीपक हुडा, राहुल त्रिपाठी, जितेश शर्मा, वॉशिंगटन सुंदर, कुलदीप यादव, युजवेंद्र चहल, अर्शदीप सिंह, उमरान मलिक, शिवम मावी, पृथ्वी शॉ और मुकेश कुमार।